हम्म तो section three of Indian Evidence Act 1872 के अंतर्गत हम देखेंगे आई विटनेस, ठीक है, जो लोग गवाही देते हैं, जो चश्मदीद गवाह होते हैं, जिसको लोग चश्मदीद गवाह कहते हैं, उसकी रिलायबिलिटी कितनी होती है, कानून की किताब में क्या लिखा है, ये लिखा है। तो कोर्ट कह रही है तीन केस लॉ देखेंगे हम और सिंपल वर्जन में देखेंगे, ठीक है। आपको समझ में आएगा कि अगर आई विटनेस, किसी का भी आई विटनेस है, ठीक है, मान लीजिए एक आई विटनेस ने आ, किसी को आ, पहचान लिया और किसी को नहीं पहचाना, ठीक है, इसी आई विटनेस ने, और अपराध दोनों ने किया है, ठीक है, एक को सज़ा मिल गई और दूसरा छूट गया, तो इसकी क्रेडिबिलिटी पे शक नहीं किया जाएगा, ठीक है। <clears throat> लिखा है कि if the court has acquitted one accused giving benefit of doubt and convicted other accused because of this the credibility of eye witness is not affected. मैंने सिंपल बताया कि यदि एक गवाह के कहने से एक को एक्यूज माना जा रहा, दूसरे को डाउट ऑफ बेनिफिट दिया जा रहा है, तो उस गवाह की क्रेडिबिलिटी को शक नहीं किया जाएगा। केस लॉ था Krishna Ram versus state of Rajasthan 1973 का केस, ठीक है। दूसरा दूसरा पॉइंट ये है कि अगर सोल आई विटनेस है, एकमात्र कोई अपराध हुआ हो और एकमात्र केवल गवाह हो जो चश्मदीद गवाह है, तो conviction can be based on uncorroborated, तो उसकी गवाही को को संपुष्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब अन उसकी टेस्टमनी को आपको वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है, उसके टेस्टमनी पर सिर्फ सोल आई विटनेस पे भी आप reliable कर सकते हैं और, और दूस जो अपराधी है उसको सज़ा मिल सकती है। अनकोरोबरेटेड टेस्टमनी, इसकी ज़रूरत नहीं है कि उसके उसके टेस्टमनी को संपुष्ट करने की ज़रूरत है। ये केस लॉ था आ, Sandeep Kumar Sen alias Bittu versus state of West Bengal 2016 का केस, ठीक है। तीसरा देखिए कि लिखा है कि reliable evidence of sole eye witness is sufficient, कि अगर कोई गवाह कुछ कह रहा है, ठीक है, और मेडिकल रिपोर्ट कुछ दूसरी बता रही है, तो इसकी रिलायबिलिटी ख़त्म नहीं हो जाती, ठीक है, उसकी भी रिलायबिलिटी बनती है, इसको भी सुना जाएगा। मतलब हमारे कोर्ट ऑफ लॉ में सेक्शन थ्री के अंतर्गत जो ओरल एविडेंस और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होता है उसमें आई विटनेस भी आते हैं, ठीक है। आई विटनेस कितना प्रभावी है कि जो medical, if medical evidence differ, a reliable evidence of sole eye witness is sufficient even if medical evidence, मतलब मेडिकल एविडेंस दूसरा कह रहा है फिर भी वो सफिशियंट है। केस लॉ देख लीजिए, Edward versus inspector of police A I R 2015, ठीक है, थैंक यू।